नमस्क्र देनिक शिप्टाइम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागता है समय हम जमू के प्रेस कलब के बिल्कुल बाहर परिसर में जहां पर अमंधी बोपेराय जो जाड सबा के प्रधान है और इनके सारे साथ ही यहां पर बैटें कुछ देर पहले कि अगर बात करें आज लड़के वहां से रैली निकाल रहे थे अब रोड से रैली निकलती है तो वहां पर हमने आपको लाइब बता दूंगा कि यह मेरा वटसप है आप इस पर पिन की हूँ है मैंने आप यह दो मैसेज हैं यह पाकिस्तान से आया हुए है और इनकी रैली पर हमला करने की इस पी को कपी दी और सबसे हमने इवन हमने जो इसको बताना यह रहा है यह यह देखें आप नंबर भी देख लीजिए यह नहोंने पहले का के मुझे थ्रेट थी पाकिस्तान की तरफ से इस तरह के मैसेज़े जा रहे थे तो इन्हें पहले ही आप यह अंशिद दी तो फि भाई थे वह रूट वही था उनका अचा डी हमारी हमारी डेलिगा रूत नहीं था जो हमारी में डेली थी वह जो आपने कवर की है वह जो है चौतय तबी बुन से निक ली थी और वह जाके मीरा साभ में खतो हो नहीं ती जो अप भी होता है कि लड़कों की कोई बहंसबाजी होती है और वहां पर जो है 20 बंदे हमने हमारे जो वहां लड़के हैं उन्होंने बताया 20 बंदे लाटी डंडे लेके आया हैं देखिए अगर प्लांड नहीं होगा कुछ तो on the spot हत्यार नहीं होते हाला कि हम बोल सकते थे कि हमारे पा हैं और दो एड्वोगेट थे हमारे भाई वह गया है हमने चार बंदे हम गाड़ी में बैटें हैं लेकिन वहां पर क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि सिच्वेशन कोई एंगल ले क्योंकि हमारा 2500 लड़का यहां खड़ा था जिसको अक्रोश आ गया था तो मैंने का सिच्व करने के लिए आपके पास वीडियो होगी अगर नहीं है तो हम प्रोवाइड करवा देंगे जैसे ही मैं पहुंचा हूं वहां पर तो वहां पर कुछ दो चार अनासर तत्त्त थे पहले वहां की जो जो थे उन्होंने का ठीक है हम बात करेंगे मैंने उनसे अपना कहा कि हम ब अपने अंगूठे में दबाके हमला करता है लेकिन हमारे कुछ भाई थे उन्होंने बचा लिया बातार फैर्वाइड को था उपर किया है धुंकि बकादा पुलीस के पास सब कुछ था हमने कहा था इन मैसेजिज में लिखा है कि रैली नहीं निकाल ली आपको क्योंकि देखे जमू कश्मीर में नी पूरे भारत में जट कौमी ऐसी है जहां पर हिंदू सिख और मुस्लिम जो हैं इकठे हैं हम जो अपने गौत्र लगाते हैं और शा जो लाइसेंस टु वैपन है क्योंकि मुझे थ्रेट है वो मैंने अपनी गाड़ी में रखा था बैग में एक चीज़ मैं पूछना चाहूं आपके पास लाइसेंस वैपन है और कोड अफ कंड़क्ट जो है वो लगा देखिए कोड़ आप वैपन आपको जमा करवाने चाह वरोसा उठा हुआ था क्योंकि पुलीस आज तक उन लोगों को डाल नहीं पए अगर मैं वैपन भी दे देता तो मेरी जान को बिल्कुल खत्रा हो जाता एक सेफटी के लिए रखा था उस वैपन को आप बताएं जो वैपन बताया जा रहा है वो गाड़ी के अंदर एक बै जाहिदीन के साथ लिंक है एक जम्मू का किसी कोई गेंग्स्टर है जो पीएसे में अंदर है उसकी तरफ से थ्रेट थी उसके सपोर्टर्स की तरफ से थ्रेट थी थी ते कि रहली ना निकाली जाए तो हमने यह और पुलीस को पता है सब कुछ पता है हमारे लड़कों को देखिये के पुलीस ने यहां पर लड़के यहां पर जहां हमारा में डैली थी यहां देख़ capitalize बाहर आनने लगए वहां पुलीस ने गाड़्या लगा दि immun हाने लेकिन उस पौक קशभीलियों के अदर हत्यार ते तलवारे थी और शिराब की बोतले वेर मैरी बात सुने अगर किसीकी शराबं की बोटल हो तो पी तो नही exist , पहली बात अब देखे जैसे बूल रहे हैं पिल्कुल वहार रोड पे देखिए हम उनकी बात से ही करतें रोड पे एक धायदा एक एक और यह जुड़ा पर जाज़ें कि रहे हैं आप सोचें हम 50 बुतले सड़कों पर डाल देंगे वहां से जो रैली थी में रैली भी नहीं थी क्या जी साज़िश है बिल्कुल साज़िश है हम अल्ड़ी कह रहे हैं ये साज़िश है ये जम्मू में महौल खराब करने की कोशिश थी अगर युवाज एटसभा का प्रदान अगर मैं नहीं होता तो इसको हिंदू सिख इशू बनाया जाता और वो लोग जो हैं जिन्होंने ये हमले की हैं वो बकायदा जो हैं क्रिमिनल लोग हैं तो आप यहां पर बैठे हुए हैं प्रैस कलाब ने प्रकेसर के वो लोग इडेंटीफाई किये जाएं उन पर पानूनी धाराएं लगाए जाएं पीएससे में अंदर हूँ और इडेंटीफाई किया जाएं कि जम्मू का महौल कौन लोग खराब करने की कोशिश कर रहे थे देखिए हमारी रैली वहां से निकल रही थी बीश लोगों ने दंडे कहां से लेकिया है हत्यार कहां से लेकिया है आप आप कह रहे हैं हम कह सकते हैं हमारे पास हत्यार होते एक तलवार निकली है बीग परधान मैं आप वीडियो देख सकते हैं मैंने तलबार पकड़ी थी लेकिन जब मैं उनसे बात करने गया हूं मैंने गाड़ी में अंदर रखी थी मेरा जो वेपन था वो भी बैक सीड पर रखा हुआ नवंबर से कंप्लेंज हैं फाइर पचास हुई भी है लेकिन कोई कारवाई नहीं हुई है इसमें आप देख रहे हैं अमन्दीप सिंग बोपे रहे हैं जो यहां पर बैठे हैं हजार सबा के प्रधान है जो सुबा एक दुर्भागे पूर्न हास्ता हुआ इंसिडेंट उन लोगों ने वहां के लोगों ने हम पर हमला किया लगबग 20 लोग थे फिलाल यह मैटर आफ इंवेस्टिकेशन रहेगा क्योंकि वह लोग भी कह रहे हैं जो आपके सामने लाया अब पुलीस है जांच करेगी जांच में क्या निकल कर आएगा या आने वाला समय है जो लोगों ने वहां पर महौल ख़राब करने की कोशिश के और यह भी कहा रहे हैं कि हम पर हमला किया गया तो उस पर भी कारवाई हो उन पर भी स्क्राशिक जाए जरूर आपने यह सरदार लड़के हैं यह देखिए हमारे लड़कों की चापिया निकाल रहे हैं बाइक चापः चिननी हैं हमारी गाड़ीयों की वहां से ट्रेक्टरों को तोड़ा गया यह एक साजिश है हमला और होगो निकाल ऋचापः देखते हैं प्रशासिन किस तरह से प इन पर कारवाई करता है क्योंकि वो जो दिखाया था वो कह रहे थे वो सच है यह कह रहे हैं या यह सच है कौन सचा कौन जूटा यह तो प्रशासनी काधिकारी या पुलीस के अलाधकारी जब जांच करेंगे वरिफकेशन होगी उसके बाद ही पता चलेगा कौन सही है कौन गलता किसने शुरुआत की थी महोल को खराब करने के लिए आने वाला समय बताएगा फिलाल अपने कमेंट अपने सुझाव में दीजिएगा इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए जोड़े यह सेमार से अगले अपडेट के लिए जहें जबर